एक लड़का जिसके साथ शादी से पहले सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन जब उसकी शादी हो जाती है तब उसके साथ कुछ अजीब सी पैरानॉर्मल घटनाएं होना शुरू हो जाती है। उसे अपने ही घर में एक बहुत भयानक आत्मा डराने लगती है। तो दोस्तों, ये आत्मा कौन है, वो उस लड़के को क्यों परेशान कर रही है और क्या ये लड़का उस आत्मा से अपनी जान बचा पाएगा, यही देखेंगे हम आज की कहानी में। तो दोस्तों, मेरा नाम है किरण और आप देख रहे हैं Horror Box Hindi. दोस्तों, ऐसे ही horror मूवीज के एक्सप्लेनेशन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए बिना किसी तरीके शुरू करते हैं आज की कहानी। कहानी की शुरुआत होती है एक पुराने बंगले से, जहां पर हम देखते हैं कि आधी रात को एक आदमी उस बंगले के अंदर जाता है। वहां पर वो कोई चीज की तलाश कर रहा था। अंदर जाने के बाद उस आदमी के साथ कुछ भूतिया घटनाएं होना शुरू हो जाती है। उसे कुछ अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी और तभी अचानक वह जोर से चिल्लाता है और वहीं पर बेहोश होकर गिर जाता है। ऐसा लग रहा था कि मानो उसकी जान ही चली गई हो। अब दोस्तों, ये सीन यहीं पर कट होता है। अब उसके बाद हम देखते हैं प्रकाश और दिया को, जिसकी अभी अभी शादी हुई है। इसी वजह से वो अपने नए घर में शिफ्ट हो रहे थे और उसके फ्रेंड्स, उसके फैमिली वाले इस फंक्शन को बहुत ही ग्रैंडली सेलिब्रेट कर रहे थे। अब उसके थोड़ी देर बाद प्रकाश की माँ दिया के पास आकर कहती है कि बेटा, मैं बहुत खुश हूँ, तुम वापस लौटकर आ गई। अब प्रकाश की जिंदगी तुम्हारे हाथों में है। मेरे बेटे का अच्छे से ख्याल रखना, वो थोड़ा पहले से ही डिप्रेशन में है। इस तरह से वो दिया को समझाकर वहां से चली जाती है। अब उसके बाद हम देखते हैं कि रात को प्रकाश अपने लैपटॉप में काम कर रहा होता है। दिया प्रकाश के पास आकर पूछने लगती है कि क्या अभी तक तुम्हारा काम खत्म नहीं हुआ? प्रकाश कहता है कि मुझे आने में थोड़ी देर होगी, अभी थोड़ा काम बचा है, इसलिए तुम जाकर सो जाओ, मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगा। अब उसके थोड़ी देर बाद हम देखते हैं प्रकाश का काम खत्म हो जाता है और वो अपने कमरे में जाने ही वाला होता है, लेकिन तभी उसके पैर के नीचे उसे खून लगता है। अपने पैरों के नीचे खून देखकर उसके तो होश उड़ जाते हैं और तभी उसी वक्त उस रूम की लाइट भी फ्लिकरिंग करने लगती है। लेकिन अब वो दोबारा अपने पैर की तरफ देखता है तो वहां पर कोई भी खून नहीं था, सारा फ्लोर साफ था। अब ये देखकर प्रकाश हैरान हो जाता है और उसके बारे में ही सोचते हुए अपने कमरे में आ जाता है। दरअसल दोस्तों, यहाँ पर हमें पता चलता है कि इन दोनों की लव मैरिज हुई है, इसलिए अब दिया यहाँ पर प्रकाश के साथ रोमांस करने की कोशिश करती है। लेकिन यहाँ पर प्रकाश कहता है कि दिया, मेरा मूड नहीं है, तुम सो जाओ। और ये बात सुनकर दिया नाराज होकर सो जाती है। लेकिन यहाँ पर प्रकाश को रात भर नींद नहीं आ रही थी। वो उसी घटना को सोचता रहता है और उसे वहां पर कुछ अजीब सी साउंड सुनाई दे रही थी, जैसे कि उसकी कानों में किसी की फ्रीक्वेंसी गूंज रही हो।
अब ऐसे ही एक रात प्रकाश अपने सामने एक बहुत ही भयानक आत्मा को देखता है और प्रकाश की वजह से दिया की नींद भी खराब हो जाती है। लेकिन प्रकाश कहने लगता है कि कुछ नहीं, तुम सो जाओ। अब उसके दूसरे दिन हम देखते हैं प्रकाश अपने ऑफिस में होता है और उसका एमडी प्रकाश को डांटने लगता है, क्योंकि प्रकाश के इसी डिप्रेशन की वजह से वो कंपनी में फोकस देकर काम नहीं कर पा रहा था। एमडी प्रकाश को डांटते हुए कहता है कि मेरे बेटे ने तुमसे प्यार किया था, इसी वजह से मैं तुम्हें झेल रहा हूँ, वरना मैं तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। मैंने तुमको सिर्फ अपनी बेटी दी है, ना कि ये कंपनी। अगर काम करना है तो ढंग से करो, वरना यहाँ से निकल जाओ। इसी तरह एमडी उसे बाहर जाने के लिए कहता है। अब उसके बाद प्रकाश ऑफिस से अपने घर पर लौटता है, लेकिन यहाँ घर पर आने के बाद वो और भी ज्यादा गुस्सा करने लगता है। उसका कहीं पर भी मन नहीं लगता। दिन ब दिन उसके साथ कुछ अजीब सी घटनाएं होती ही रहती है। वो सोचता है कि ये सब कुछ मेरे साथ क्या हो रहा है। वो आधी आधी रात को अपनी नींद से उठता और दोबारा से दिया को कहता है कि कुछ नहीं, तुम सो जाओ। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। खैर, अब सुबह होने के बाद हम प्रकाश को देखते हैं। तभी उसके घर का कर्टन अचानक ही प्रकाश के गले में फंस जाता है और वो उसको निकालने की कोशिश करता है। तभी वहां पर उसके पास दिया आती है। अब यहाँ पर दिया प्रकाश की हरकतों से बहुत ज्यादा तंग आ चुकी थी। वो प्रकाश से कहती है कि अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो चलो हम डॉक्टर के पास चलते हैं। लेकिन यहाँ पर प्रकाश गुस्सा करने लगता है और कहता है कि मुझे कोई भी बीमारी नहीं है, मैं कुछ ही दिनों में ठीक हो जाऊंगा। अब यहाँ पर प्रकाश ने पहली बार दिया के ऊपर गुस्सा किया था और इसकी वजह से दिया बहुत ज्यादा नाराज हो जाती है और वो प्रकाश से कहती है कि जब तक तुम मुझे अच्छे तरीके से एक्सेप्ट नहीं करोगे मैं वापस तुम्हारे घर पर नहीं लौटूंगी। और इतना कहकर वो अपने मायके चली जाती है। अब दिया के जाने के बाद प्रकाश अपने घर में और भी ज्यादा अकेला हो जाता है। वो इसी बारे में सोचता रहता है कि उसको कौन सी आत्मा है जो मारना चाहती है। इसीलिए वो अपना लैपटॉप निकालकर उसके बारे में थोड़ा रिसर्च करने लगता है और इसी दौरान एडवर्ड नाम के एक बंदे का इंटरव्यू प्रकाश के सामने आ जाता है। दरअसल दोस्तों, एडवर्ड एक पैरानॉर्मल एक्टिविस्ट है और वो भूत प्रेत पर यकीन नहीं करता। उसका मानना होता है कि चारों तरफ साइंस ही साइंस है, इस दुनिया में पॉजिटिव एनर्जी है और निगेटिव एनर्जी भी है, लेकिन उसको निकालने का कुछ अलग तरीका है, ना कि ये जादू तंत्र मंत्र। उसके बाद प्रकाश सोच लेता है कि वो एडवर्ड से जाकर मिलेगा। अब वो फाइनली एडवर्ड का एड्रेस पता कर लेता है और अपॉइंटमेंट लेकर उससे मिलने के लिए चला जाता है। वो अपने साथ हो रही घटनाओं को एडवर्ड के साथ शेयर करता है और कहता है कि सर, मेरे घर में एक अजीब सी आत्मा मुझे डरा रही है, वो मुझे मारना चाहती है और अजीब अजीब से साउंड भी मुझे सुनाई देते हैं। इसी डिस्टर्बेंस की वजह से मैं ढंग से काम पर फोकस भी नहीं कर पा रहा हूँ। अब उसके बाद एडवर्ड उसे पूछता है कि क्या इससे पहले तुम्हारे साथ ये सब कुछ हुआ था? प्रकाश कहता है कि नहीं सर, ऐसा तो मेरे साथ कभी नहीं हुआ, ये तो अभी हाल ही में मेरे साथ हो रहा है।
लेकिन हाँ, मेरी पहली बीवी के साथ ऐसी घटनाएं हो रही थी। यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमें पता चलता है कि प्रकाश की ऑलरेडी एक शादी हो गई थी और दिया उसकी दूसरी बीवी थी। और इस तरह से वो अपनी कहानी एडवर्ड को बताने लगता है। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है फ्लैशबैक में। हम देखते हैं कि प्रकाश दिया के कंपनी में ही काम करता था और उसी तरह प्रकाश एक बहुत ही एक्टिव लड़का होता है। वो अपने सारे प्रोजेक्ट टाइम पर कंप्लीट करता है और इसी तरह अपने बाकी के एम्प्लॉयज की भी मदद करता रहता है। ऐसे ही एक दिन प्रकाश दिया को फाइल देने के लिए उसके केबिन में जाता है और कहता है कि मैम, आपका यह प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है। लेकिन दोस्तों दरअसल यहाँ पर दिया प्रकाश से प्यार करती है। वो प्रकाश को अपनी बाहों में लेकर कहती है कि मुझे मैम मत बुलाओ, मुझे तुम दिया बुलाओ, और हाँ, तुम्हारी माँ से हमारी शादी के बारे में कब बात करोगे। और दोस्तों यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि प्रकाश भी दिया से प्यार करता है। अब उसके बाद प्रकाश ऑफिस से सीधा घर आने के बाद दिया के बारे में अपनी माँ को बताने लगता है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रकाश की माँ थोड़ी मायूस थी क्योंकि उसकी माँ को मायके की याद आ रही थी। उसकी माँ प्रकाश से कहती है कि बेटा, मुझे एक बार मेरे गांव लेकर चलो, पता नहीं मेरे मन को कुछ ठीक नहीं लग रहा है। इसलिए प्रकाश अपनी माँ को हाँ कहता है और अपने दोस्तों को कॉल करके बताता है कि इसी ट्रिप के दौरान मैं अपनी माँ को दिया के बारे में सब कुछ बता दूंगा और अपनी माँ को मना भी लूंगा। उसके बाद प्रकाश और उसकी माँ प्रकाश के गांव पर चले जाते हैं। यहाँ पर प्रकाश की माँ का मामा होता है। वो उन दोनों को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। यहाँ पर बातों ही बातों में वो बताता है कि तुम्हारे भाई की बेटी मेरे पास है और उसका नाम है नीला। तभी दोस्तों नीला उस घर में आती है और उन दोनों को चाय देने लगती है और इसी तरह से प्रकाश की माँ को नीला बहुत ज्यादा पसंद आ जाती है। और दोस्तों यहाँ पर हमें एक बात पता चलती है कि प्रकाश की माँ ने प्रकाश के फादर के साथ भागकर जाकर शादी की थी और उसके बाद वो शहर में रहने के लिए चली गई। इसलिए यहाँ पर गांव वाले प्रकाश की माँ को कुछ खास पसंद नहीं करते। और यहाँ पर कुछ ही दिन पहले प्रकाश के माँ के फादर की डेथ हो गई थी और उसी तरह उसके भाई की भी। इसलिए अब यहाँ पर प्रकाश की माँ अपनी इज्जत वापस हासिल करना चाहती थी। वो पुजारी से बात करने के बाद प्रकाश के पास आकर उसे कहती है कि मैं तुम्हारी शादी नीला से करवाना चाहती हूँ बेटा। और ये सुनने के बाद प्रकाश के तो होश ही उड़ जाते हैं। वो इस शादी के लिए साफ साफ मना कर देता है और कहता है कि माँ, मैं ऐसे किसी भी अनजान लड़की के साथ शादी कर लूँ। लेकिन प्रकाश की माँ उसे समझाते हुए कहती है कि बेटा, ये तुम्हारी मामा की बेटी है और अब ये बिल्कुल भी अनाथ हो चुकी है। और इस तरह से इमोशनल ब्लैकमेल करके वो प्रकाश को शादी के लिए मनवा ही लेती है। उसके बाद हम देखते हैं कि प्रकाश और नीली की शादी हो जाती है और शादी होने के बाद प्रकाश की माँ का अंकल नीला से कहता है कि बेटी, अब यहाँ पर मेरी जिम्मेदारी खत्म हुई और अब यही तुम्हारी फैमिली है। इसी तरह से वो अंकल प्रकाश की माँ से कहता है कि तुम नीली को अपनी बेटी की तरह रखना। उसके बाद हम देखते हैं कि प्रकाश की माँ प्रकाश और नीली को लेकर एक नए बंगले में आ जाती है। दरअसल दोस्तों ये प्रकाश के फादर ने बहुत ही प्यारा सा घर बनवाया था, लेकिन दुर्भाग्य से वो इस घर में नहीं रह सके।
इसलिए अब प्रकाश की माँ उन दोनों को इस घर में रहने के लिए कहती है। अब उसके बाद जब नीली दिया जलाने लगती है तो वो दिया अचानक ही बुझ जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रकाश की माँ समझाती है कि अरे बेटा, घबराने की कोई बात नहीं है, ये कोई अपशगुन नहीं है, हवा तेज थी इसलिए ये हो गया। खैर अब दूसरे दिन से हम देखते हैं कि प्रकाश नीला को अवॉइड करने लगता है क्योंकि उसकी तो नापसंदी से शादी हुई थी। अब यहाँ पर प्रकाश ने दिया को कॉल किया था, लेकिन उसका फोन not reachable आ रहा था। प्रकाश का दोस्त उसे बताता है कि पिछले हफ्ते से दिया ऑफिस पर नहीं आई है, मैंने सुना है कि वो मुंबई चली गई है। प्रकाश, अब तुम्हारी जिंदगी अलग है, तुम मूव ऑन कर लो। और इस तरह से प्रकाश का दोस्त उसे समझाता है। यहाँ घर में नीली छोटी छोटी बातों को लेकर बहुत ज्यादा डरने लगती है। उसके घर में हमेशा एक काली बिल्ली आती रहती है और ऊपर से प्रकाश भी नीली के साथ टाइम स्पेंड नहीं करता था और इतने बड़े घर में नीला अकेली रहती थी। अब उसके बाद कुछ दिन बीत जाते हैं और प्रकाश नीला के साथ अच्छी तरीके से टाइम स्पेंड करने लगता है। धीरे धीरे वो दिया को भुलाकर नीला के साथ बहुत ही प्यार से रहने लगता है। अब इसी दौरान ये दोनों रजनीकांत की मूवी देखने के लिए जाते हैं, लेकिन उन्हें वहां पर टिकट ही नहीं मिलती, इसीलिए वो horror movie देखने के लिए जाते हैं। और यहाँ पर horror movie देखते वक्त नीला बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो इतना डर जाती है कि मूवी छोड़कर ही वापस घर पर आ जाती है। लेकिन यहाँ पर घर पर आने के बाद भी नीला के दिमाग में वही मूवी चल रही थी और इसी डर के मारे उसको बुखार होने लगता है। उसके बाद जब वो दोनों सो जाते हैं तो नीला को कुछ अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगती है, जैसे कि उसके कानों में कोई मक्खी भिनभिना रही हो। वो प्रकाश को नींद से जगाकर उससे बात करने लगती है कि यहाँ पर कुछ आवाज़ें आ रही है, लेकिन यहाँ पर प्रकाश को तो कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। हॉल में जो टीवी होता है वो अपने आप ही चालू हो जाता है और उसमें horror movie चलने लगती है। प्रकाश उसे समझाने लगता है कि तुमने ही टीवी ऑन रखी होगी। अब दोस्तों उसके बाद हर रात नीला के साथ ऐसा ही होते रहता है। उसे अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगती है और ऐसे में रात को नीला के सामने एक बहुत बड़ी भयानक आत्मा आकर प्रकट हो जाती है। उसे देखकर तो नीला की हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ जाती है और अगले ही दिन उसे डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है। वो डॉक्टर नीला को चेक करते हैं और उसके बाद प्रकाश को बताते हैं कि आपकी पत्नी को तो कोई भी बीमारी नहीं है, ये तो बस horror movie देखकर डर गई है। ऐसी horror movie देखने के बाद इंसान को अक्सर डर लगता है, लेकिन आपकी बीवी ने कुछ ज़्यादा ही इमेजिनेशन कर लिया, इसलिए मैं आपको कुछ दवाएं लिखकर देता हूँ, आप थोड़ी दिनों में ठीक हो जाएगी। अब एक दिन रात को प्रकाश को उसके ऑफिस से कॉल आता है और किसी वजह से उसे ऑफिस जाना पड़ता है। यहाँ पर नीला प्रकाश को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन यहाँ पर प्रकाश कहने लगता है कि अरे नीला, मुझे जाना जरूरी है, मैं थोड़ी ही देर में वापस आ जाऊंगा। इस तरह से वो उसे समझाकर ऑफिस चला जाता है। अब यहाँ पर प्रकाश के जाने के बाद नीला घर में अकेली थी, इसलिए वो बहुत ज़्यादा डरने लगती है।
अब उसके साथ कुछ horror घटनाएं होने लगती है। उसका टीवी अपने आप ही ऑन होता है और उस पर horror movie चलने लगती है और उसको Echo जैसी आवाज़ें भी सुनाई दे रही थी। और उसके बाद उसे ऐसी आवाज़ें सुनाई देने लगती है कि तुम मर जाओ, तुम मर जाओ। और नीला को कुछ होने लगता है, वो चाकू लेकर खुदकुशी कर लेती है। अब उसके थोड़ी देर बाद प्रकाश के घर वाले वहां पर आते हैं और इंस्पेक्शन करने लगते हैं। और उसके बाद पुलिस वाले प्रकाश और उसकी माँ के पास जाकर कहते हैं कि नीला की दिमागी हालत ठीक नहीं थी और इसी वजह से नीला ने आत्महत्या कर ली। अब उसके बाद प्रकाश की माँ उसे कहती है कि बेटा तुम मेरे पास रहने के लिए आ जाओ, इतने बड़े घर में अकेले कैसे रहोगे। लेकिन प्रकाश कहता है कि नहीं माँ, मैं यहीं पर ठीक हूँ, यहाँ पर नीला की यादें हैं। अब दोस्तों उसके बाद प्रकाश का फ्रेंड प्रकाश की माँ के पास आकर उन्हें बताता है कि प्रकाश की शादी होने से पहले दिया और प्रकाश एक दूसरे से प्यार करते थे, लेकिन आपने अचानक ही प्रकाश की शादी नीला से करवा दी। अगर हम दोबारा से प्रकाश की शादी दिया से करवा दे तो प्रकाश डिप्रेशन से बाहर आ जाएगा। इसलिए अब ये सब प्रकाश के पास जाकर दिया के बारे में बात करते हैं। प्रकाश कहने लगता है कि मेरी तो शादी हो चुकी है और मेरे बारे में जानने के बाद भी क्या दिया मुझसे शादी करेगी। और तभी वहां पर दिया आती है और प्रकाश से कहती है तुम्हारी इस सब में कोई गलती नहीं थी। इसीलिए अब दिया प्रकाश के साथ शादी करने के लिए मान जाती है और हम देखते हैं कि उनकी शादी हो जाती है। अब दोस्तों यहाँ से सीन प्रेजेंट में आता है और ये सब कुछ कहानी प्रकाश एडवर्ड को बता रहा था। इसलिए अब एडवर्ड कहता है कि मैं एक बार तुम्हारे घर पर आकर देखना चाहता हूँ। अब इसी तरह से एडवर्ड अपने असिस्टेंट के साथ प्रकाश के घर पर पहुंच जाता है। वो सारे घर को चेक करता है और प्रकाश से कहता है कि तुम्हारे घर पर ऐसी कोई निगेटिव एनर्जी नहीं है, लेकिन फिर भी सेफ्टी के लिए मैं तुम्हारे हाथ में एक लॉकेट बांध देता हूँ। अब दोस्तों उसके बाद हम देखते हैं कि दिया दोबारा से प्रकाश के साथ रहने के लिए आ जाती है। अब ऐसे ही एक दिन रात को अचानक दिया को कॉल आता है कि कुछ ऑफिस में अर्जेंट काम है, इसलिए तुम्हें आना होगा। इसीलिए अब दिया ऑफिस जाने लगती है, लेकिन यहाँ पर प्रकाश दिया को समझाने लगता है कि तुम सुबह चली जाना क्योंकि मुझे यहाँ पर बहुत डर लग रहा है। लेकिन दिया को तो अर्जेंट मीटिंग के लिए जाना था, इसीलिए वो प्रकाश को उसी घर में अकेला छोड़कर वहां से चली जाती है। दरअसल दोस्तों प्रकाश जब भी अकेला होता है तो उसके साथ जरूर कुछ horror इंसिडेंट्स होते हैं और इसीलिए उसी रात प्रकाश एडवर्ड के पास जाता है और ये बात बताता है कि मेरे साथ दोबारा से वही घटनाएं हो रही है, सर प्लीज मेरी मदद कीजिए। अब यहाँ पर एडवर्ड उसे कहता है कि मुझे ये बताओ कि आखिरकार तुम्हारी पहली बीबी के साथ क्या हुआ था, बिना असली सच्चाई जाने मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता। तो दोस्तों अब आता है यहाँ पर बहुत बड़ा ट्विस्ट। यहाँ पर खुलते हैं इस कहानी के असली पत्ते और यहाँ पर प्रकाश असली कहानी बताने लगता है।
दरअसल दोस्तों, प्रकाश हमेशा से एक बहुत बड़ा आदमी बनना चाहता था। वो चाहता था कि उसका खुद का एक ऑफिस हो और इसीलिए प्रकाश ने एमडी की बेटी को इम्प्रेस किया और दिया के साथ प्यार किया, क्योंकि अगर दिया के साथ उसकी शादी हो गई तो वो उसकी पूरी कंपनी का मालिक बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर ना चाहते हुए भी उसे शादी नीला से करनी पड़ी। और दोस्तों, यहाँ पर हमें एक और बात पता चलती है कि प्रकाश नीला के साथ प्यार करने का झूठा नाटक कर रहा था। वो उसे जानबूझकर horror movie दिखाने के लिए ले गया था। उसने अपने घर में वो खुद सारा सेटअप लगाया, वो फ्रिक्वेंसी की आवाजें, टीवी पर horror movie चलना और प्रोजेक्टर के जरिए भूत दिखाना, ये सब कुछ प्रकाश ने किया हुआ प्लान था। और इसी तरह से प्रकाश ने नीला की दवाइयां भी चेंज कर दी थी, जिसकी वजह से नीला की दिमागी हालत बिगड़ गई और फाइनली उसने खुद की खुद ही जान ली। अब दोस्तों, ये सब कुछ सच जानने के बाद एडवर्ड प्रकाश को डांटने लगता है और कहता है कि ये तुमने क्या कर दिया, अपने फायदे के लिए तुमने दो लोगों की जान ले ली। यानी कि दोस्तों, नीला उस वक्त प्रेग्नेंट थी। एडवर्ड कहता है कि नीला और उसका बच्चा आत्मा बनकर तुम्हारे पीछे पड़ चुके हैं और तुम जैसे घिनौने आदमी की मैं मदद नहीं करूंगा, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। इस तरह से एडवर्ड प्रकाश को अपने घर से बाहर कर देता है। उसके बाद प्रकाश अपने घर पर वापस आता है तो उसके साथ वही भूतिया घटनाएं होने लगती है और वो आत्मा प्रकाश को मारने की कोशिश करती है। प्रकाश को भी अब उसी तरह की फ्रिक्वेंसी सुनाई दे रही थी और वह आत्मा प्रकाश को खुदकुशी करने के लिए कहती है। और उसके बाद फाइनली प्रकाश चाकू लेकर अपना हाथ काट लेता है। और दोस्तों, उसके बाद सीन कुछ महीने बाद शिफ्ट होता है। दरअसल दोस्तों, उस वक्त एडवर्ड ने प्रकाश की जान बचा ली थी। यहाँ पर हम प्रकाश को देखते हैं जो कि ट्रीटमेंट ले रहा होता है। यहाँ पर एडवर्ड प्रकाश की माँ के पास आकर जो कुछ भी हुआ वो सारी बातें बताने लगता है कि प्रकाश ने नीला को खुदकुशी करने के लिए मजबूर किया। और दोस्तों, हैरानी की बात तो ये थी कि उस घर में नीला की आत्मा मौजूद थी ही नहीं। प्रकाश को तो बस उस बात का गिल्ट था कि उसकी वजह से नीला मर गई और यही गिल्ट प्रकाश को जीने नहीं दे रहा था। ये गिल्ट उसके दिमाग पर हावी होकर वो हमेशा डरता रहता था और उसी वजह से प्रकाश के आंखों के सामने वही भूतिया घटनाएं होने लगती थी, यानी कि वो सब कुछ प्रकाश की इमेजिनेशन थी। और दोस्तों, एडवर्ड ने जो प्रकाश के हाथ में लॉकेट बांधा था उसमें दरअसल एक छोटा सा कैमरा था और उसी वजह से एडवर्ड को प्रकाश की सच्चाई पता चली थी। खैर, अब कुछ ही दिनों बाद उस पुराने बंगले के पास तीन दोस्त आकर दारू पीने लगते हैं और इसी बीच एक बंदा उस बंगले के अंदर जाता है और उसके साथ कुछ भूतिया घटना होती है और वो वहीं पर बेहोश होकर गिर जाता है। और दोस्तों, ये यही सीन है जो हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था। अब उस बंदे के साथ क्या हुआ ये तो हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा और ये कहानी यहीं पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों, ये horror कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.